रिग्नेनी शेरंट जी गौलियर से श्री हरिवंच महराजी ब्रह्मूर्थ क्या होता है और इस समय उठने से क्या-क्या लाब होते हैं? उठके देखो तो पता चल जाएगा चार वजे से और शे बजे तक का जो समय है भजन के लिए बहुत लाब दायक है इस शमय अगर कोई निद्रा में रहता है तो ब्रह्मचर शेहीन और कई तरह की मानसिक बीमारियां और सारीरिक अस्वस्तता ये आगे चल कर उसे घेर लेगी मानसिक बीमारियां कई तरह से मन डराने लगेगा कई तरह से मन में ऐसे कुभावनाय जागरत हो जाएगी इसलिए हमारे ब्रह्म रिश्यों ने आज्या की है कि चार बजे से तो उठी ही जाना चाहिए और चार से च्छे के बीच में मा लोग चार से पांच के बीच में सोई रहें तो आप पांच से च्छे के बीच में उठ जाहिए चार से छे के बीच के समय में आप उठकरके अपनी भागोतिक दिन चजया करें भागोतिक दिन चजया में जिसे अपने लोग राधावले भी हैं तो प्राता हकाल उठकरके अपने गुरुजनों का रसिकों का सुमिरन करें गुरुमंत्र का जब करें फिर शनानादी करके स्री जी की मंगला स्री जी को सुन्दरपद शनानादी या अगर उस समय ऐसी भावना है तो दो घंटे बेट करके जब करें मंगल बेला होती है प्राता कालीन उस समय शयन तो कभी नहीं करना चाहिए किसी को भी नहीं करना चाहिए वो अपने लिए पर्मार्थ और श्वार्थ दोनों की हानी करने वाला है, चार से च्छे के बीच में. महराग जी, मैं शुबह उठ जाओंगा, मैंने सोच लिए कि अब मैंना कल से उठ भूँगा, तो मैं एक हफता उठ लूँगा, फिर जैसे मेरे मन के अंदर आका नहीं अब मैंना उठ लग गया हूं, फिर अगले दिन रहना वो फिर तूरठेर हो जाओंगा. नहीं ऐसा नहीं, आपका द्रड नियम होना चाहिए, नए बच्चे हो तो अलारम वाला सिस्टम रख लो, वो जब बजे तो उठके बैठ जाओ, इसमें आपको प्रयासरत रहना पड़ेगा, कुछ समय प्रयासरत रहेगा, फिर आपका अभ्यास बन जाएगा, कि आप उस समय नहीं सकते हैं जिससे अभ्यास बन जाएगा, तो आप सो ही नहीं सकते हैं, तो आप उसससदिन दंड श्जीः करो, व्रत रहे जाओ, कि आज समय से उठें इसले आज भूजन नहीं, व्रत रहे लो, ठीक है? और ठीक हो जाओगए जिस दिन चार बजे, जो अभी आप निय इस दिन प्रमाद वस ना उठो, उस दिन वस उपवास कर लो, एक बार थोड़ा फल पालो जू कुछ, बज रहने दो, मन इराम ठीक होने लगे, भाया अगर ऐसा हुआ तो फिर इसलिए वो सुचेगा गंटावर की बात जल्दी उठ जाओ तो चक पाले को मिलेगा, ठीक है? आप ऐसा करूँ